जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। दोस्तों फाइनली अवध यूनिवर्सिटी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया आपके न्यू सेमेस्टर के एडमिशंस के रिगार्डिंग। आप लोग बहुत बार पूछ रहे थे कमेंट में कि न्यू एडमिशंस का फॉर्म कब आएगा, एडमिशन कब से भरा जाएगा और लास्ट डेट क्या होगी एडमिशन फॉर्म की। तो अभी मैंने थोड़ी दिनों पहले बताया था कि एडमिशन फॉर्म ऑलरेडी डिले हो चुका है और जल्द ही एक दो दिन में फॉर्म आ सकता है। तो फाइनली अवध यूनिवर्सिटी ने आज ही के दिन यानी कि थर्टीएथ अप्रैल को ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे कि आपके न्यू सेशंस के एडमिशंस, चाहे किसी भी कोर्सेज की बात करें, यूजी कोर्सेज के, PG कोर्सेज के, अगर उसके अलावा हम एमएड की बात करें, एलएलबी की बात करें, बी फार्मेसी की बात करें, डी फार्मा की बात करें, तो किसी भी कोर्स में अगर आप इंटरेस्टेड हैं कैंपस में एडमिशन लेने के लिए या किसी अवध यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, तो आपके लिए सुनहरा मौका वो आ चुका है। वो लकी डे आज है जब यूनिवर्सिटी ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर फॉर्म के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तो आइए देखेंगे पहले उस फॉर्म को, फिर उसके बारे में बात करेंगे कैसे फॉर्म भरना है, क्या है, सारी चीज़ें देखेंगे। तो पहले हम आ जाते हैं दोस्तों, we always trust on the official website, so here we are on the Awadh University official website. अगर आप नीचे आएंगे so will find an option for the admissions 2024। इसको नीचे आइए, स्टूडेंट्स कॉर्नर में अगर आप देखेंगे तो कैंपस एडमिशन 2024 और 25 इस सेशंस की बात की जा रही है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीका का स्क्रीन आपके पास खुल के आ जाएगा। आप चूंकि यहाँ पे अगर आप admission notice, fees eligibility, important dates की बात करेंगे तो ये अभी अपडेट नहीं हुआ है, ये अभी पुराना वाला ही दिखा रहा है। लेकिन थोड़ी सी नीचे आएंगे तो देखेंगे आवासीय परिसर तथा संबद्ध महाविद्यालय में संचालित परास्नातक पाठ्यक्रमों सत्र 24-25 में प्रवेश हेतु स्नातक एवं परास्नातक यूजी और PG दोनों कोर्सेज की बात की जा रही है। 24-25 सेशन 24-25 के प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन किए जाने के संबंध में अधिसूचना। क्या है अधिसूचना, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये पीडीएफ खुल के आ जाएगा। अब इस पीडीएफ को ज़रा ध्यान से देखिए। इस पीडीएफ को अगर आप देखेंगे तो इस पीडीएफ को हम ज़रा पढ़ लेते हैं, और ये आज का ही पीडीएफ है दोस्तों, कहीं और का नहीं है। वो पीडीएफ कब रिलीज़ किया गया, थर्टीएथ ऑफ अप्रैल, यानी कि आज के ही दिन का ये पीडीएफ रिलीज़ किया गया। क्या कह रहा है यूनिवर्सिटी आपसे? आपसे यूनिवर्सिटी कह रहा है दोस्तों कि सभी को सूचित किया जाता है। क्या सूचित किया जाता है, ये देख लेते हैं कि हमें हमारे लिए कोई सूचना है और क्या सूचना है। देखिए, सभी को सूचित किया जाता है कि Dr. Ram Manohar Lohiya Awadh विश्वविद्यालय के अयोध्या के आवासीय परिसर, आवासीय परिसर का मतलब कैंपस एडमिशंस तथा संबद्ध महाविद्यालय में संचालित स्नातक यूजी और PG पाठ्यक्रम के सेशन 24-25 में अगर आप एडमिशंस लेना चाहते हैं तो उसके लिए इस वेबसाइट पे इस तरीके से आपका फॉर्म भरा जाएगा। क्या फॉर्म भरा जाएगा, कहने का मतलब है दोस्तों कि प्रारंभ की तिथि 30 अप्रैल, मतलब आज की डेट दी गई है, हालांकि अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है। जैसे ही होता है मैं एक फॉर्म भर के आपको दिखा दूंगा। बस आप मुझे एक काम करिएगा, कमेंट में बताइएगा कि कौन से कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। मैं फॉर श्योर एमएड का तो फॉर्म एक भरूंगा और बताऊंगा कि कैसे फॉर्म भरना है। अगर if I get some LLB students then also I go for the LLB students कि कैसे फॉर्म भरना है, each and every one step by step मैं आपको बताऊंगा। सो, दूसरा देखें दोस्तों, फिर यूआईएन जनरेट की बात, अंतिम तिथि 15 जून निर्धारित की गई है, तो आप लास्ट डेट का, अ, वेट मत करिएगा, 15 जून से बहुत पहले ही आप फॉर्म भर लीजिएगा।
अच्छा, अगर हम बीएड की बात करें तो अब सबको पता है कि बीएड जो एडमिशन्स होता है वो किस बेस पे होता है, वो जो आपका, अ, बीएड कॉमन एंट्रेंस एग्जाम्स होता है उसके बेस पे होता है। तो जब वो आ जाएगा उसके अनुसार ही विश्वविद्यालय द-, अ, अनुसार ही डेट रखेगी। तो बीएड के बारे में अभी सूचना नहीं है। और संबंध महाविद्यालय में यूआईएन स्थापित। अब जो बच्चे मान लीजिए किसी कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में बीए, बीएससी, बीकॉम इसमें एडमिशन ले चुके हैं, तो उनके लिए 15 अगस्त तक अंतिम तिथि रखी गई है यूआईएन फॉर्म। आप अगर आप एडमिशन लिए हैं तो आपको पता होगा कि हर यूनिवर्सिटी एक अपना यूआईएन नंबर फॉर्म भराती है, तो ये यूआईएन की फॉर्म आई। अब आइए ज़रा और देख लेते हैं आपकी जो मुख्य बात है उसके बारे में हम चलेंगे, वो है आठवें कॉलम पे। आठवें कॉलम पे क्या है इसको देख लीजिए, फिर हम इसके बारे में बात करेंगे। साफ तौर पे लिखा गया है कि विश्वविद्यालय से संबंध समस्त महाविद्यालयों में संचालित एलएलबी, जी हाँ, इसी के बारे में आप इंतज़ार कर रहे थे कि जिनको एडवोकेट बनना है, जिनको जजेस बनना है, उनके लिए कि जिनको एलएलबी करना है अवध विश्वविद्यालय के अफिलिएटेड कॉलेज से 3 वर्ष में या 5 वर्ष है, 3 इयर्स या बीए एलएलबी करना चाहते हैं या एलएलबी करना चाहते हैं। उसके अलावा एमएड, एमएड हमारे खास तौर पे, अ, जो लोग बीएड कर रहे हैं, जो एमएड के लिए इंटरेस्टेड हैं, उनकी बात कीजिएगा। बीपीएड की बात की जाइए, एमपीएड की बात की जा रही है। पाठ्यक्रम प्रवेश केवल विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित प्रवेश प्रक्रिया के माध्यम से ही मान्य होंगे। ये जो कोर्स है दोस्तों, जो यूनिवर्सिटी फॉर्म भरवाएगी और यूनिवर्सिटी जो एग्जाम्स कराएगी, इसी के आधार पर ही आपका एडमिशन होगा। इसके अलावा कोई आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। एक बार फिर से मैं इस चीज़ को पढ़ देता हूँ कि क्या विश्वविद्यालय आपसे कहना चाहता है, ताकि और चीज़ें क्लियर हो जाए और मुझे भी क्लियर हो जाए। देखिए, विश्वविद्यालय संबंध समस्त महाविद्यालय में संचालित एलएलबी की बात करें, चाहे वो 3 ईयर्स की हो या 5 ईयर्स की हो, एमएड, बीपीएड और एमपीएड की बात करें, प्रवेश केवल विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित प्रवेश प्रक्रिया के माध्यम से ही मान्य होंगे। महाविद्यालय के स्तर से किए जाने वाला प्रवेश विधि मान्य नहीं होगा। अगर कोई ये चाहता है कि कोई एमएड करना चाहता है और वो कहेगा कि नहीं मैं एंट्रेंस एग्ज़ाम तो नहीं दूंगा या एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दूंगी, डायरेक्ट एमएड कॉलेज में जाकर एडमिशन करा लूँगी, तो वह वैलिड नहीं होगा। इन कोर्सेज में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं सो फॉर श्योर आपको क्या करना पड़ेगा, बिना किसी डाउट के आपको ये फॉर्म भरना पड़ेगा। अब हम बात कर लेते हैं फ़ीस की, तो कितनी फ़ीस होने वाली है। ऑलमोस्ट एक हज़ार रुपये रहती है। तो अगर आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो एक हज़ार रुपये आपका फ़ीस रहेगा। इसके अलावा अगर आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको पा-, पाँच सौ रुपये की यहाँ पे छूट मिलेगी। चलिए, विश्वविद्यालय संबंध महाविद्यालय के यूआईएन जनरेट किए जाने का शुल्क सौ। हाँ, अगर मान लीजिए कोई बच्चा ऑलरेडी एडमिशन ले चुका है किसी कॉलेज में, ठीक है, जैसे प्राइवेट कॉलेज में किसी और कोर्सेज, कोर्सेज की बात करें, जैसे बीए में या बीएससी में, तो वो अगर यूआईएन फॉर्म भरता है तो सौ रुपये ये एज यूजुअल लगता है। बीएड वालों को भी सौ रुपये लगते हैं यूआईएन के, क्योंकि बीएड वाले फीस आप काउंसलिंग को पे करते हैं आपके फर्स्ट ईयर में पचपन हज़ार रुपये। चलिए, ये बात हो गई।
प्रवेश परीक्षा 24-25 द्वारा यथ समय विश्वविद्यालय के आधिकारिक वेबसाइट पर प्रदर्शित कराया जाएगा। विश्वविद्यालय के संबंध महाविद्यालय में संचालित व्यावसायिक पाठ्यक्रम जैसे LLB, LLM, MEd, pharmacy, D pharmacy प्रवेश हेतु ऑनलाइन विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट पर दिनांक 30 अप्रैल 2024 से 15 जून 2024 तक किए जा सकेंगे संबंधित विवरण के अनुसार। अच्छा, इसमें दोस्तों परीक्षा आयोजन की तिथि 6 जुलाई निर्धारित की गई है। तो अगर आप प्रिपरेशंस की बात करें दोस्तों तो 6 जुलाई तक का आपका टाइम दिया गया है। एक टेंटेटिव डेट यहाँ पे संभावित तारीख की बात करें तो 6 जुलाई को आपका एग्जाम्स की डेट यहाँ पे एक संभवतः डेट बताई जा रही है। और संभावित तिथि दोस्तों परीक्षा परिणाम घोषणा की संभावित तिथि कि आपका जो ये एंट्रेंस एग्जाम्स होगा वो संभावित टेंटेटिव डेट की रिजल्ट कब आ जाएगा तो वो वहाँ पे 15 जुलाई बताई जा रही है। कहने का मतलब दोस्तों सिंपल सी एक बात हम समझ जाते हैं, विश्वविद्यालय ने इस नोटिफिकेशन में क्या कही, आइए ज़रा इसको समराइज़ करते हुए फिर हम इस वीडियो को समाप्त करेंगे। तो पहली बात दोस्तों, पहली बात, पहली बात तो ये कि 30 अप्रैल से फॉर्म भरना है। दूसरी बात ये है कि 15 जून लास्ट डेट रहेगा। तीसरी बात यह है दोस्तों कि 6 जुलाई एक रिजल्ट, सॉरी, 6 जुलाई एग्जाम डेट निर्धारित की गई है संभवतः। और चौथी बात 15 जुलाई तक परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। और पांचवी और मुख्य बात दोस्तों, अगर आप इन कोर्सेज में जैसे कि मान लीजिए एलएलबी, चाहे आप 3 साल या 5 साल, चाहे M Ed, B P Ed, M P Ed, इसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, बिना इस फॉर्म के आधार पे आपका एडमिशन नहीं होगा। इसके अलावा दोस्तों और कौन-कौन से कोर्सेज़ के लिए आपको फॉर्म भरे जाने हैं, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है LLB, LLM, MEd, pharmacy और फार्मेसी मतलब बी फार्मा और डी फार्मा, इन सारे कोर्सेज़ के फॉर्म भरे जाएंगे 30 अप्रैल। आज की सूचना, ये लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है, जैसे ही एक्टिवेट होता है मैं एक एक फॉर्म भर के स्टेप बाई स्टेप बता दूंगा। बाकी आप मुझे इतना बता दीजिएगा, इतना बता दीजिएगा कि आप कौन से कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं, एमएड में, एलएलबी में, डी फार्मा में, बी फार्मा में। और हाँ, एक और ख़ास तौर पे मेरे पास कुछ कोर्सेज़ के previous years question paper available हैं। एमएड के तो मेरे पास 2 साल के प्रीवियस ईयर एंट्रेंस एग्जाम्स के क्वेश्चन पेपर अवेलेबल हैं, और बीएड और सॉरी एलएलबी और एलएलएम, एलएलएम के होंगे मेरे पास होंगे। सो वन बाई वन मैं क्या करूँगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कराने की कोशिश करूँगा। और अगर किसी को चाहिए तो आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, नीचे व्हाट्सएप ग्रुप का डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप व्हाट्सएप से जुड़ सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको पर्सनली भेज दूंगा। बाकी ये इंस्टाग्राम पे मेरे कुछ लोग मुझे फॉलो करते हैं, मतलब मुझसे जुड़े हुए हैं इंस्टाग्राम पे, तो मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप मुझे यहाँ पे फॉलो करते हैं। अगर आप मुझे यहाँ से जुड़ते हैं तो मुझे बहुत प्रसन्नता होगी। I will be blessed, I will be very glad if you follow me there. So I humbly request you, if you use Instagram do follow and be connected with me. तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। तो ये सूचना थी हमारी कहाँ की, ये हमारी सूचना थी दोस्तों अवध विश्वविद्यालय के सेशन 2024-25 में एडमिशन लेने में जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं उनके लिए बहुत ही खास सूचना ये थी कि 30 अप्रैल यानी कि आज के दिन से आपका फॉर्म एक्टिवेट होने वाला है। जैसे ही होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा, मतलब सूचना आ चुकी है आधिकारिक ऑफिशियल वेबसाइट पे कि now you are ready to get admission in the Awadh University for the sessions 2024 and 2025. So those who are interested to get admissions, uh, all the very best, best of luck for your entrance exams, all the very best for your exams, and you guys are most welcome at the university. मेरी दुआ है आपसे, अच्छा रैंक लाइए, एडमिशन्स लीजिए, यूनिवर्सिटी में आइए, एफिलिएटेड कॉलेजेस में आइए और हमारे एक पार्ट का हिस्सा बने, हमारी एक अवध यूनिवर्सिटी के फैमिली का एक हिस्सा बने। आपका उसमें बहुत बहुत स्वागत है। चलिए, आने किसी सुझाव के लिए, सलाह के लिए, मशवरा के लिए आप मुझे हमेशा कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरे अनुभव के आधार पर जो भी मुझसे हो सकेगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। ख़ास तौर पे अगर आप एम एड से संबंधित कुछ पूछना चाहेंगे तो पूछ सकते हैं। मैं आपकी अपने अनुभव के आधार पर जो भी मुझे ज्ञान है, अक्ल है, नॉलेज है, मैं आपकी डेफिनेटली वहाँ पे सहायता करूँगा। सो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। फॉर्म भरिए, आराम से भरिएगा, सतर्कता से भरिएगा। कोई समस्या, सुझाव, परेशानी मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रिया दे सकते हैं। पसंद आई वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नए जुड़े चैनल से सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ सकते हैं और अपने अन्य दोस्तों तक शेयर कर सकते हैं ताकि उन तक भी ये सूचना पहुँच जाए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। जय हिंद, जय भारत।